Hello friends, welcome to weekly market analysis podcast. तो इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी का एनालिसिस फॉर नेक्स्ट वीक। तो नेक्स्ट वीक रहेगा 14 टू 18 दिसंबर का, तो उसके लिए देखेंगे। तो इस अभी ये जो है तो निफ्टी का मंथली चार्ट है, तो देख सकते हो कि इस मंथ में निफ्टी ने लगभग 12,900 का लो था और 12,600 के करीब हाई लगाया, तो 700 पॉइंट की ऑलरेडी रैली हो चुकी है ये फर्स्ट वीक में। और ये जो रैली है मुझे लगता है कि ये आगे कंटिन्यू रहेगी। यहाँ जो है तो मंथली चार्ट पे आर एस आई सेवेंटी की तरफ बढ़ रहे हैं, तो ये रैली तो कंटिन्यू होने वाली है और हो सकता है कि अगले दो चार महीने भी पॉजिटिव रहे, इंटरमीडिएट छोटा सा करेक्शन के बाद में। और स्टोकेस्टिक भी ओवरबॉट है मगर स्टिल बुलिश है, तो अभी तो फ़िलहाल के लिए लॉन्ग टर्म जो है तो आउटलुक अच्छा ही लगता है। तो इन्वेस्टर को घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्वालिटी स्टॉक में इन्वेस्ट करते रहिए, बाय ऑन डिप्स करते रहिए, और जब रिवर्सल आता है तो वो आपको मैं पहले ही बता दूंगा जब हमारा जो वीकली या डेली पॉडकास्ट रहता है उसमें। तो अभी देखते हैं वीकली चार्ट। तो वीकली चार्ट पे देख सकते हो, जैसे मैंने बोला था कि तेरह हज़ार चार से जो है तो वो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो वहाँ पे जो है तो उसके ऊपर जब तक निफ्टी है या फिर जब भी करेक्शन आता है और निफ्टी बारह हज़ार तेरह हज़ार चार सौ और तीन सौ के करीब आता है तो आपको बाय की पोजीशन बनानी ही वहाँ विथ स्टॉप लॉस। ऊपर मेरा टारगेट रहेगा अभी निफ्टी के लिए चौदह हज़ार पाँच सौ का, तो देखते हैं चौदह हज़ार पाँच सौ के तक करीब जाता है या नहीं। अगर निफ्टी एक से दो हफ्ते तेरह हज़ार चार सौ के नीचे रहा तो ही रिवर्सल आएगा। और मुझे जैसे ट्रेंड है या फिर डेली चार्ट है या आवरली चार्ट है उससे तो अभी तो नहीं लगता है कि निफ्टी या Banknifty में रिवर्सल आएगा। तो अभी तो फ़िलहाल के लिए बाय ऑन डिप्स ही रखना है। Medium term to long term invest के लिए तेरह हज़ार तीन सौ से चार सौ ये बैंड बहुत क्लोजली वॉच करना है वीकली क्लोजिंग बेसिस पे। अगर इसके नीचे निफ्टी बंद होता है तो हो सकता है कि वो अर्ली साइन हो रिवर्सल का। अभी फ़िलहाल के लिए तो वो मुझे नहीं लगता है, तो फ़िलहाल के लिए हम लॉन्ग की ही बाय ऑन डिप्स की ही स्ट्रैटेजी रखेंगे और अपना टारगेट जो है तो रखेंगे चौदह हज़ार पाँच सौ के करीब। अभी देखते हैं डेली चार्ट। डेली चार्ट पे जो है तो निफ्टी ने मेरा जो तेरह हज़ार पाँच सौ पचास का टारगेट है वो अचीव कर लिया और तेरह हज़ार सात सौ पचास का भी टारगेट था इस वीक के लिए, मगर हमने आज देखा कि फ्राइडे के दिन तेरह हज़ार छः सौ के करीब हाई लगाया, मगर उसके बाद में प्रॉफिट बुकिंग आ गई तो निफ्टी थोड़ा सा करेक्ट हो गया, एक डिप भी दे दिया। मगर वो आप देख सकते हो कि हर एक डिप जो है तो बड़े जो एफ आई आई या बड़े इन्वेस्टर वो वो ख़रीद ले रहे हैं, तो वहाँ बाइंग चल रही है, तो इसकी वजह से जो डिप आती है वो ज़्यादा देर तक टिकती नहीं है और फिर से रिवर्सल आ जाता है।
तो इसीलिए अभी नेक्स्ट हफ्ते में जो है तो मुझे लगता है कि बारह हज़ार दो सौ से तीन सौ यहाँ तक निफ्टी आ सकता है, एक डिप दे सकता है। और यहाँ से फिर जो रिवर्सल आएगा तो फिर से बारह हज़ार, तेरह हज़ार पाँच सौ पचास ये पहला टारगेट रहेगा, तेरह हज़ार सात सौ पचास, चौदह हज़ार और और चौदह हज़ार और चौदह हज़ार सौ ये टारगेट जोन है। तो वो तो हम वह डेली का जो एनालिसिस रहता है उसमें देखेंगे कि कौन से लेवल आते हैं। मगर मुझे लगता है कि अगले हफ्ते थोड़ा सा डीप आ सकता है, क्योंकि एवरेजेस के तरफ जो है तो निफ्टी जो है तो करेक्ट होते रहता है और एवरेजेस को टेस्ट करते रहता है। और वो इसलिए ये जो रैली है वो हेल्दी है, क्योंकि आप देख सकते हो कि निफ्टी बार बार जो है, ये देखिए बार बार एवरेजेस को टेस्ट करते रहता है। तो जब एवरेजेस को टेस्ट करते रहता है तो वहाँ से फिर जो रिवर्सल आती है, अभी यहाँ देखिए, यहाँ एवरेजेस को टेस्ट किया, फिर रिवर्सल दिया, बहुत बड़ी रैली दे दी। तो वैसे ही हो सकता है कि ये तेरह हज़ार दो सौ और तीन सौ के बीच में आ जाए और वहाँ से फिर रिवर्सल आएगा, क्योंकि ये तेरह हज़ार पाँच सौ पचास का जो है तो अभी वो एज अ रूप एज अ रेजिस्टेंस काम करेगा वो लेवल। तो वहाँ जो है तो वहाँ आते ही प्रॉफिट बुकिंग आनी चाहिए। जैसे ही ये लेवल निकलता है विथ वॉल्यूम और प्राइस एक्शन, एक बड़ा सा प्राइस एक्शन, तो फिर हमें देखना मिलेगा नेक्स्ट लेवल चौदह हज़ार एक सौ पचास का। तो जैसे मैंने बोला वैसे, मगर बीच में जो है तो तेरह हज़ार सात सौ पचास, फिर चौदह हज़ार और फिर चौदह हज़ार एक सौ पचास ये टारगेट रहेंगे। तो आगे देखते हैं, मगर आपको जो है तो तेरह हज़ार दो सौ से तीन सौ के बीच में जब आता है निफ्टी तो खरीदी करना है और बाय ऑन डिप्स व्यू रखना है। अभी जो है तो ते, तेरह हज़ार छः सौ का जो कॉल ऑप्शन था उसने तो बढ़िया सा टू हंड्रेड परसेंट रिटर्न दे दिया। अभी अगले हफ्ते के लिए हम देखेंगे कि मुझे लगता है कि तेरह हज़ार, एक मिनट हम देखते हैं अभी, या फिर चौदह हज़ार, जनवरी के चौदह हज़ार के ऑप्शन को टारगेट कर सकते हो, या फिर इस महीने के तेरह हज़ार सात सौ के कॉल ऑप्शन के। तो अभी देख सकते हो तेरह हज़ार छः सौ। तो हम जो है तो मंथली ऑप्शन में ही ट्रेड करते हैं, तो वीकली ऑप्शन का सिर्फ Intraday के लिए यूज़ करना है, ना कि कैरी फॉरवर्ड के लिए। तो हम देखते हैं कि तेरह हज़ार छः सौ का कॉल ऑप्शन चलो है अभी वन फिफ्टी नाइन। तो ये मुझे लगता है कि हंड्रेड रुपीज़ के करीब आना चाहिए, क्योंकि ज़रा डीप आता है तो ये हंड्रेड या नाइन्टी रुपीज़ के करीब आएगा, तो वहाँ आपको ख़रीदना है। आपके यहाँ टारगेट रहेंगे लगभग दो सौ से तीन सौ रुपये। अभी देखते हैं एक मिनट, इसने सात दिनों में तो आप देख सकते हो कि सात दिसंबर से, मतलब सोमवार से, सोमवार को ये एटी रुपीज़ का था और उसने हाई लगाया दो सौ रुपये का, तो आठ से चौबीस, तो लगभग तीन गुना, तो इसमें भी लगभग वन फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दे दिया इसने। तो आपको इसको बाय करना है लगभग नब्बे या सौ के करीब आता है तब, with stop loss of fifty rupees. और मुझे लगता है कि फिर से जो है तो इसमें टारगेट आएंगे two fifty to three hundred rupees का इसका टारगेट रहेगा। जब निफ्टी तेरह हज़ार सात सौ सात सौ को या पाँच सौ पचास को फिर से जब आएगा तो फिर से ये दो सौ या ढाई सौ रुपये रुपीज़ के करीब आ जाएगा। तो एक ऑप्शन रहेगा। और दूसरा जो है तो मैंने जैसे बोला तो ये एज ए इन्वेस्टिंग भी यूज़ कर सकते हो। ये चौदह हज़ार का कॉल ऑप्शन जनवरी सीरीज़ का, अट्ठाईस जनवरी का, ये भी एक सौ बावन रुपये के करीब ट्रेड कर रहा है। तो इसको भी सौ या एक सौ दस रुपये, क्योंकि इसमें ज़्यादा वोलेटिलिटी नहीं रहेगी, तो इस ऑप्शन को आपको ख़रीदना है। यस, तो इसको आपको ख़रीदना है लगभग सौ रुपये के करीब, सौ या एक सौ दस के करीब, और आपका टारगेट रहेगा लगभग दो सौ और ढाई सौ रुपये इस ऑप्शन के लिए भी। दोनों में सेम है, मगर जो नज़दीक का ऑप्शन रहता है ये ज़्यादा वोलेटाइल रहता है और ये कम वोलेटाइल रहता है एज़ कंपेयर टू। आप देख सकते हैं कि इसमें भी देखिए 91 का लो है और 182 का हाई है, मगर ये इतना हिला नहीं जितना ये हिला है 80 से लगभग दो हज़ार दो सौ तीन तक। तो इसमें ज़्यादा हो, जैसे जैसे आप करीब आते जाओगे वैसे वे एक्सपायरी डेट का, इसीलिए जो वीकली ऑप्शन रहते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा वोलेटाइल रहते हैं और उनको सिर्फ Intraday के लिए ही यूज़ करना चाहिए, Intraday स्कैल्पिंग या फिर Intraday जो मूव आती है उसको ट्रेड करने के लिए विथ स्टॉप लॉस। आप उसको कैरी फॉरवर्ड करोगे तो उसमें बहुत ज़्यादा लॉस हो सकता है। वो ऑप्शन Banknifty का तो उसमें तो टाइम वैल्यू बहुत ज़्यादा फास्ट गिरती है as compare to Nifty option जो है वो सेफ है, मगर आपको कैरी करना है तो फिर आप मंथली ऑप्शन में कीजिए। तो ये मेरे दो कॉल रहेंगे और अगले हफ्ते भी मेरा जो व्यू है वो जो है तो बुलिश ही रहेगा और बाय ऑन डिप्स ही रखना है। आपका बाय का जोन रहेगा तेरह हज़ार दो सौ से तेरह हज़ार तीन सौ के बीच में और आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा तेरह हज़ार पाँच सौ पचास और उसके बाद में तेरह हज़ार सात सौ पचास। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपको ज़रा पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए इस वीडियो को। ये जो वीडियो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए अपने आपकी फैमिली और फ्रेंड के साथ। और आपको ऐसे वीडियो चाहिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching this video.